Hello एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के मॉक टेस्ट का डे 75। I hope कि फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने सारे पार्ट्स को जरूर देखा होगा, नहीं भी देखा है तो आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारे वीडियो की लिंक एक साथ मिल जाएगी। इस वीडियो में टोटल 50 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते हैं जो कि पूर्णतः बीपीएसएससी के पैटर्न पे बनाया गया। तो आप इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक देखिए और लास्ट में अपने स्कोर को नीचे कमेंट्स करके बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा कि सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों के स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई है। किसमें अभिव्यक्ति हुई है? हमेशा की तरह प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच सेकंड टाइम मिलेगा, तो आपका समय शुरू होता है अब। इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वैदिक युग में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो वैदिक युग था इसे आर्यों द्वारा जो निर्मित सभ्यता थी उसी को कहा जाता था वैदिक सभ्यता या फिर वैदिक युग। तो ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। और इसी के अंतर्गत जो कि छः जो आप देख रहे हैं भारतीय दर्शन स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति की गई है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि मध्यकालीन भारत में निम्नलिखित में से रैयत आला की उपाधि धारण करने वाला शासक कौन था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि खिज्र खां। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि खिज्र खां था कौन। सैयद वंश का संस्थापक के रूप में जाना जाता है खिज्र खां, तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि जो दिल्ली सल्तनत था उसमें अधिकांश जो शासक थे खुद को सुल्तान की उपाधि दिया करते थे, लेकिन फ्रेंड्स ये जो खिज्र खां पहला ऐसा सुल्तान हुआ अपने को सुल्तान ना कर ना कह करके, ना धारण कर करके सुल्तान की उपाधि इसने न धारण करके खुद को रैयत आला की उपाधि दी थी। क्लियर फ्रेंड्स, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अच्छा, ये था कौन, ये आपको पता, ये तो पता चल गया कि ये खिज्र खां जो था वो सैयद वंश का संस्थापक था, लेकिन इससे इंपॉर्टेंट ये पॉइंट बनता है कि ये तैमूर लंग का सेनापति था। ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको और बताता हूँ। देखिए जो मुबारक शाह आप देख रहे हैं, तो इसका एक पुत्र था जिसका नाम था मुबारक खां। इसने अपने पुत्र की जो उपाधि थी वो शाह उपाधि ली थी, तो आप कह सकते हैं कि मुबारक शाह हो जाता है इसका पुत्र का। ठीक है, तो ये पॉइंट याद रखेंगे। और यहाँ पे अगर बात करें फ्रेंड्स अंतिम शासक की, यानी कि सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था, तो अलाउद्दीन आलम शाह जो आप यहाँ पे देख रहे हैं वो अंतिम शासक था। तो इन सारे पॉइंट्स को आपको याद रखने हैं। क्लियर, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लॉर्ड मिंटो ने अमृतसर की संधि, यानी 1809 ईस्वी में अमृतसर की संधि हुई थी, ये पॉइंट्स भी आप याद रखेंगे, से ठीक पहले शांति स्थापित करने के लिए रंजीत सिंह के पास किसे भेजा था?
तो देखिए फ्रेंड्स, बात करते हैं सही उत्तर का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number D, Charles Metcalfe को। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो बात हो गई कि लॉर्ड मिंटो के शासनकाल में ही अमृतसर की संधि 1809 ईस्वी में हुई थी। किनके किनके बीच हुई थी ये आपको ध्यान रखना है कि महाराजा रणजीत सिंह और चार्ल्स मेटकॉफ के बीच हुई थी। ये क्वेश्चन ये पूछा रहा है कि 1809 के संधि के पूर्व जो था, पहले था संधि स्थापित, शांति स्थापित करने के लिए चार्ल्स मेटकॉफ को भेजा गया था। ठीक है फ्रेंड्स, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि चंपारण सत्याग्रह में महात्मा गांधी के सहयोगियों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था। काफी अच्छा प्रश्न है, बताइए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अगर आपने हमारे कल की वीडियो यानी कि इससे जस्ट प्रीवियस वाली जो वीडियो थी सेवेंटी फोर्थ पार्ट, अगर आपने उसको देखा होगा तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन को आसानी से आप कर पाएंगे। इस क्वेश्चन का right answer option number D यानी कि फ्रेंड्स केवल चार जयप्रकाश नारायण जो थे वो चंपारण सत्याग्रह में महात्मा गांधी जी के सहयोगी नहीं थे। तो मैंने आपको क्या बताया था कि राजकुमार शुक्ल जो थे वो गांधी जी को चंपारण जो सत्याग्रह हुआ उसमें किसानों की सम, जो समस्या थी उसकी छानबीन करने के लिए आमंत्रित किए थे बिहार में। ठीक है, इस आंदोलन में जो महात्मा गांधी के जो सहयोगी थे वो कौन कौन थे, तो जेवी कृपलानी, राजेंद्र प्रसाद, मजरूल हक और फ्रेंड्स महादेव देसाई और नरहरि परेख। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स याद रखेंगे, लेकिन उसमें जयप्रकाश नारायण शामिल नहीं थे, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यानी फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। तो चलिए फ्रेंड्स एक एक करके सारे पॉइंट्स को क्लियर करते हैं। बात यहाँ पे प्रथम गोलमेज सम्मेलन की की जा रही है। तो सबसे पहला पॉइंट्स में क्या दिया गया, इसका आयोजन नवंबर 1930 से जनवरी 1931 तक हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था वो तीन प्रकार के गोलमेज सम्मेलन हुआ था, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो होता है वो उन्नीस सौ तीस, उन्नीस, द्वितीय जो उन्नीस सौ इकतीस और तृतीय उन्नीस सौ बत्तीस। ठीक है, लेकिन प्रथम गोलमेज सम्मेलन का जो आयोजन हुआ वो बिल्कुल करेक्ट है कि नवंबर से लेकर के जनवरी 1931 तक हुआ था। डेट भी अगर आप याद रखना चाहें तो डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे 12 नवंबर 1930 से लेकर के 12 नवंबर 1930 से लेकर के 13 जनवरी 1931 तक हुआ था। तो पहला पॉइंट तो बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है कि सम्मेलन का आयोजन तत्कालिक वायसराय लॉर्ड इरविन की 31 अगस्त 1930 की घोषणा के आधार पर हुआ था। क्या ये पॉइंट करेक्ट है? यहाँ पर तो ठीक है कि लॉर्ड इरविन की उस समय के तत्कालिक वायसराय थे, ये तो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन यहाँ पे जो ये पॉइंट्स गलत हो रहा है ये उन्नीस सौ उनतीस यहाँ पे होना चाहिए था। ठीक है फ्रेंड्स, उन्नीस सौ उनतीस की घोषणा के आधार पर हुआ था, ना कि उन्नीस सौ तीस। तो ये पॉइंट्स आप सुधार करके यहाँ पे कर लेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट कौन सा कथन सही है, तो केवल एक सही था, ऑप्शन ए को हम टिक करके निकल सकते हैं। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है। देखिए निम्न कथनों पर विचार करें, यानी फ्रेंड्स कथन एक कथन दो को आपको पढ़ना है और इसके बाद बताना है कि करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो चलिए फ्रेंड्स एक एक करके सारे कथन को देखते हैं। पहला कथन में क्या कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता स्थल जो सुतकांगडेर है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। ये पॉइंट गलत हो जाता है क्योंकि हड़प्पा स्थल जो सुतकांगडेर था ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में नहीं पड़ता, ये बलूचिस्तान में पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे ये गलत कर देंगे। क्लियर। यहाँ से क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि जो सुतकांगडोर है वो किस नदी के किनारे अवस्थित है, तो आप याद रखेंगे दासक नदी के किनारे अवस्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, दास कह सकते हैं, दासक कह सकते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है कि कालीबंगन एवं लोथल से सैंधवकालीन घोड़े के अस्थि पंजर के अवशेष मिले। ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है, इस पर कोई दिक्कत नहीं है। सैंधवकालीन स्थल जो कालीबंगन और लोथल था, यहाँ से घोड़े के अस्थि पंजर मिले। ठीक है, कालीबंगन कहाँ पे पड़ता है? राजस्थान में। लोथल गुजरात में पड़ता है। लोथल जो था फ्रेंड्स वो सिंधु सभ्यता का बंदरगाह माना जाता था। ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। क्लियर। यहाँ से कुछ फिलहाल बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, तो केवल दो करेक्ट, इसलिए केवल दो हमारा राइट आंसर हो जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। ठीक है, एक क्वेश्चन मैं आपको और बताता हूँ फ्रेंड्स, देखिए कालीबंगन और लोथल दोनों से मिलाकर के अग्निकुंड दोनों, यानी कि अग्निकुंड जो प्राप्त हुआ था वो दोनों तरह दोनों जगह से प्राप्त हुआ था। ठीक है, मनके बनाने के जो कारखाने मिले थे वो कहाँ कहाँ से मिले थे, तो लोथल और चंदूहुदड़ो से मिले थे। ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया था। ठीक है, कालीबंगन से अगर बात करें तो कालीबंगन से दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो कि पूछा जाता है, जूते जोते हुए जो खेत के साक्ष्य मिले थे वो, और नक्काशीदार ईंटों का साक्ष्य जो मिला था वो यहीं से मिला था। ठीक है, तो I hope कि यहाँ से आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, मुझे गर्व महसूस होता है कि मैं अपने देश की आज़ादी के लिए फांसी के तख्ते पर झूलने वाला मैं पहला मुसलमान हूँ। यह कथन किस क्रांतिकारी का था, बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी फ्रेंड्स अशफाकुल्ला खान। ठीक है फ्रेंड्स, अशफाकुल्ला खान। अब ये कौन थे अशफाकुल्ला खान, तो मैं आपको ये बता दूं कि अशफाकुल्ला खान फ्रेंड्स भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख क्रांतिकारियों में से एक थे और इनका जो नाम सबसे ज़्यादा जुड़ा जो है वो काकोरी कांड के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, काकोरी कांड में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन, आपको नीचे कमेंट्स करके बताना है कि काकोरी जो कांड था ये क्या था, कब हुआ था, इसके बारे में आपको जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पता है वो आप कमेंट्स करके बताएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट कब हुआ था और ये इसके नायक कौन थे। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे करंट के क्वेश्चन इनसे रिलेटेड बनाया, जैसे कि अशफाकुल्ला खान के नाम पे फ्रेंड्स जो कि गोरखपुर में एक चिड़ियाघर का नाम भी स्थापित किया जा रहा है। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि असहयोग आंदोलन के विरोध में किन नेताओं ने कांग्रेस के त्यागपत्र दे दिया था, बताइए। यहाँ पे आपको ये बताना है कि असहयोग आंदोलन के विरोध में किन नेताओं ने कांग्रेस से त्यागपत्र दे दिया था। तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि एक, दो और तीन। मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट और बिपिन चंद्र पाल जो थे वो असहयोग आंदोलन, कांग्रेस के असहयोग आंदोलन से जो कि ये मतलब समर्थन नहीं कर रहे थे, उस समय ये विरोध किया था, जिस वजह से कांग्रेस का इन्होंने त्याग दे दिया था। ठीक है, तो ये तीनों पॉइंट्स आप याद रखेंगे, मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट और Bipin Chandra Pal. Clear. Next question देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध निर्णायक युद्ध था जिसमें फ्रांसीसियों की हार हुई थी और अंग्रेजों की सर्वोच्चता स्थापित हो गई थी? बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए यानी कि वांडीवास का युद्ध। ठीक है, वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? तो 1760 ईस्वी में हुआ था। किनके किनके बीच? तो फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच हुआ था, जिसमें फ्रांसीसी सेना की हार हुई थी। यहाँ से कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं जो कि पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहला पॉइंट तो ये बन सकता है कि वांडीवास का जो युद्ध आप देख रहे हैं इसमें वांडीवास कहाँ पे पड़ता है, वांडीवास वो किस स्टेट में पड़ता है? तो याद रखेंगे तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये 1760 में हुआ था तो डेट भी पूछा जा सकता है कि कब डेट में हुआ था, तो ये डेट भी आप याद रखेंगे 22 जनवरी। ठीक है फ्रेंड्स, 22 जनवरी 1760 ईस्वी को ये युद्ध हुआ था, वांडीवास का युद्ध। क्लियर। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस और बन सकते हैं, जैसे कि फ्रांसीसियों की जो सेना के नेतृत्व किसने किया था, तो आप ये भी याद रखेंगे काउंट डी लाली ने किया था। और अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था, तो सर आयर कुट ने किया था। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने पेपर में देखने को मिल सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो युद्ध के आप नाम देख रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लासी का युद्ध डायरेक्ट पूछा जाता है सत्रह सौ सत्तावन, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ, डायरेक्ट ये सब क्वेश्चन पूछ जाएंगे, तो आप इन सभी को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि बौद्ध धर्म में भावी बोधिसत्व या फिर भविष्य के बोधिसत्व के किसे का माना गया। बहुत अच्छा प्रश्न है, बताइए। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में अलग अलग एग्जाम्स में रिपीट हुआ है, तो आपको बताना है कि बौद्ध धर्म में भावी बोधिसत्व और भविष्य के बोधिसत्व के किसे माना गया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो कि डी बिल्कुल करेक्ट है। पिक्चर देख सकते हैं फ्रेंड्स स्क्रीन पे, यही है मैत्रेय। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको याद रखना। क्लियर। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था। बहुत अच्छा प्रश्न है, आपको बताना फ्रेंड्स कि आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखिए क्या है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बीजी तिलक यानी कि बाल गंगाधर तिलक, इसका राइट आंसर हो जाता है। अब मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स यहाँ से कुछ पॉइंट्स जो आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आर्य समाज के स्थापक जो थे दयानंद सरस्वती ने आर्यों का मूल स्थान जो बताया था वो तिब्बत निवासी बताया था। इन्होंने कहा था, दयानंद सरस्वती जी ने कहा था कि आर्यों का जो मूल निवास है वो तिब्बत है, वो तिब्बती निवासी थे। क्लियर। लेकिन फ्रेंड्स जो ये तिलक आप देख रहे हैं, बाल गंगाधर तिलक ने ये कहा था कि आर्यों का आर्कटिक क्षेत्र जो है वो मूल निवासी बताया था, आर्कटिक क्षेत्र के मूल निवासी बताया था आर्यों को। इन्होंने अपनी जो पुस्तक थी यानी फ्रेंड्स बाल गंगाधर तिलक की जो पुस्तक थी उस पुस्तक का नाम क्या था, the Arctic home in the Vedas में इन्होंने क्या लिखा था, इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा। उन्होंने ये लिखा था कि वेदों की रचना जो है वो इसी हिम क्षेत्र में, यथार्थ ये कह सकते हैं कि आर्कटिक क्षेत्र में की गई थी। तो ये सारे पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पेपर में आपको देखने को मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि किस इतिहासकार ने कहा था कि अकबर का दीन इलाही उसकी मूर्खता का स्मारक था।
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि बी ए स्मिथ। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से दो क्वेश्चन आपको याद रखते हैं, जैसे कि दीन इलाही की जो शुरुआती स्थापना की गई थी वो अकबर ने कब की थी, तो ये पेपर में देखने को मिल सकता है पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। लेकिन फ्रेंड्स इलाही संवत की जो स्टार्टिंग की थी वो कब की थी, तो पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। तो ये दोनों पॉइंट्स आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर कौन सा कथन जो है असत्य है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि चारों ऑप्शंस को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है असत्य है। तो चलिए बात करते हैं एक एक पॉइंट्स के बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट्स में देखिए क्या दिया गया कि दूसरा कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे लॉर्ड लैंसडाउन के शासन समय में हुआ था। किस समय में नहीं, यहाँ पे लॉर्ड लैंसडाउन के समय में हुआ था। तो बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। दूसरा कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी जो कि इक्यानवे में हुआ था। अब मेरे मुँह से अठारह सौ इक्यासी निकल रहा है तो भी मैं आपको बताता हूँ। प्रथम कारखाना अधिनियम जो लागू हुआ था फ्रेंड्स लॉर्ड रिपन के शासनकाल में अठारह सौ इक्यासी में लगा था। ठीक है, तो ये पॉइंट्स क्लियर हो जाता है। सेकंड पॉइंट देखिए क्या है कि मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन व्यवस्था मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ ईस्वी के द्वारा लाया गया था। बिल्कुल करेक्ट है, इस पर भी कोई दिक्कत नहीं है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ठीक है, दोनों पॉइंट्स यहाँ पे सही होता है। थर्ड पॉइंट में पढ़ते हैं। थर्ड पॉइंट में क्या कह रहा है कि पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था। देखिए ये पॉइंट्स यहाँ पे गलत हो जाता है क्योंकि फ्रेंड्स जो कूका आंदोलन हुआ था, पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन, वो लॉर्ड मेयो नहीं लॉर्ड नॉर्थब्रुक के शासनकाल में हुआ था, इसलिए यहाँ पे हम गलत कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट में देख लिए लॉर्ड वेलेजली के समय में चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था जिसमें टीपू सुल्तान मारा गया था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ये याद रखेंगे। तो आपने देखा फ्रेंड्स यहाँ पे जो ऑप्शन सी था वो गलत तरीके से मैच किया था और आप इसको सुधार करके सही कर लेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखिए जो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, किसके शासनकाल के अंतर्गत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी जो थे एक प्रमुख जो कि धार्मिक विद्वान थे। अब आपको ये बताना है कि ये किस मुगल शासक के अंतर्गत थे। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option number A correct answer हो जाता है, जहांगीर के शासनकाल में। और साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि जहांगीर के शासनकाल के साथ साथ ये शाहजहां के शासनकाल में भी थे। ठीक है, तो ऑप्शंस में यहाँ पर फिर से सिर्फ और सिर्फ जहां जहांगीर दिया गया था, तो ये पॉइंट याद रखेंगे। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आप ये जो नाम देख रहे हैं शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी जो थे फ्रेंड्स, ये अरबी और फारसी के काफ़ी अच्छे विद्वान थे और इनको अच्छी नॉलेज थी इस चीज़ की। क्लियर, तो ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, जहांगीर के समय में थे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया कि मौर्य शासन व्यवस्था में रूपदर्शक नामक अधिकारी था। तो बताइए कि रूपदर्शक नामक अधिकारी जो था वो कौन था।
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि सिक्के का परिरक्षक। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। इसे हम एक और नाम से कह सकते हैं कि टकसाल अधीक्षक। ठीक है फ्रेंड्स, टकसाल अधीक्षक कह सकते हैं या फिर सिक्के का परिरक्षक। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना जो है वो किस देश के संविधान से ली गई है? देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन हम लोगों ने कई बार अलग अलग तरीके से डिस्कस किया है, तो बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आपको डायरेक्ट इसका याद रखना है। क्या होता है कि न्यायिक पुनरीक्षण की जो संकल्पना ली गई है वो अमेरिका के संविधान से ली गई है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। और बाकी ऑप्शन के बारे में लोगों ने कई बार डिस्कस किया, लास्ट मैंने वीडियो में बताया था, तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के संदर्भ में सही नहीं है। ध्यान से पढ़िएगा, सही नहीं आपको बताना है। सर्वोच्च न्यायालय के यानी कि सुप्रीम कोर्ट के संबंध में सही नहीं है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट्स में क्या कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जजों की जो अधिकतम संख्या होगी भारत के मुख्य न्यायाधीशों के सहित चौंतीस कर दी गई है। बिल्कुल करेक्ट है कि तैंतीस प्लस वन कर दिया गया। और ये फ्रेंड्स कब हुआ है तो हाल ही में सात अगस्त उन्नीस सौ सॉरी सात अगस्त 2019 के पास जो अधिवेशन हुआ उस अधिवेशन में पास किया पास किया गया और साथ साथ आर्टिकल 124 के फर्स्ट के अनुसार ऐसा कर दिया गया। एक सौ सॉरी तैंतीस के जगह पे जो कि प्लस में वन यानी कि पहले जो थे वो आप बढ़ा करके तैंतीस प्लस वन कर दिया गया। ठीक है, सेकंड पॉइंट में देखिए क्या कह रहा है कि वरिष्ठ जो न्यायाधीश हो वही होंगे जिन्होंने वर्तमान न्यायाधीशों में से सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय के लिए नियुक्त किया गया था। बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और थर्ड पॉइंट यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो होते हैं वो बासठ वर्ष की आयु प्राप्त होने तक पद पर धारण करेंगे। ये पॉइंट्स गलत होता है। यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय की बात जब की जा रही है सुप्रीम कोर्ट की, तो यहाँ पे बासठ वर्ष नहीं पैंसठ वर्ष होना चाहिए था। ठीक है, बासठ वर्ष जो होता है हाई कोर्ट के लिए होता है, लेकिन पैंसठ वर्ष सुप्रीम कोर्ट के लिए होता है। तो ये पॉइंट्स गलत था, इसको आप गलत करेंगे और यही हमारा करेक्ट आंसर होगा क्योंकि सही नहीं है मैं चुनना था। और लास्ट ऑप्शन देख लीजिए क्या कह रहा है कि संविधान में यह निर्धारित किया गया कि सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली में होगा, तो ये आप सभी को पता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो फिलहाल क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी को आप टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद 356 के तहत एक राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने के दिशा निर्देश को निर्धारित किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि बोम्मई मामला। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ये याद रखने कि आर्टिकल जो थ्री सिक्स थ्री फिफ्टी सिक्स है यानी कि तीन सौ छप्पन के तहत ही राष्ट्रपति शासन लागू होता है। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि यदि भारत संघ के नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की किस अनुसूची में अवश्य संशोधन किया जाएगा? काफी अच्छा प्रश्न है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी फ्रेंड्स इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि पहले जो अनुसूची होता है उसमें संशोधन करना होगा, तो फिलहाल यहाँ पे पहला अनुसूची नहीं दिया गया था, इसलिए राइट आंसर हम डी को टिक करके आगे बढ़ेंगे। पहले उस अनुसूची में संशोधन किया जाता है। क्लियर? देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संविधान के अनुच्छेद 300 के फर्स्ट में निम्नलिखित में से क्या जो कि प्रावधानित किया गया है?
सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि 300 का जो फर्स्ट होता है वो क्या है। तो आपको ये चीज़ पता होगा फ्रेंड्स कि पहले जो हमारा मौलिक अधिकार था वो कुल सात हुआ करता था, लेकिन फ्रेंड्स 1978 में, ठीक है, 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत इसमें से जो संपत्ति का अधिकार था उसको हटा करके कानूनी अधिकार का दर्जा दिया गया था और वही कानूनी अधिकार जो था वो अनुच्छेद 300 के फर्स्ट में एक विधि अधिकार के रूप में वर्णित किया गया था। तो कह सकते हैं कि किसी व्यक्ति की विधि के प्राधिकार से सुरक्षित उसकी संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा और यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number C. Clear friends, तो ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में कौन असत्य है, यानी फ्रेंड्स यहाँ पे जो मिलान किया गया उनमें से आपको बताना है कि कौन गलत तरीके से मिलान किया गया। तो एक एक करके देख लीजिए और इसके बारे में लोगों ने कई बार डिस्कस किया, तो I hope कि आप सभी को पता होगा। सबसे इंपॉर्टेंट पहला ही पॉइंट है कि अनुच्छेद 40 तो ग्राम पंचायतों का गठन, और ये one of the most important article है, हर एग्जाम्स में पूछा जाता है। और यहाँ पे अनुच्छेद 41 देखिए काम करने का अधिकार, ये भी बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन फ्रेंड्स लेकिन यहाँ पे ऑप्शन सी गलत किया गया क्योंकि आर्टिकल 48 में न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण नहीं है। ये बात तो 50 में कही गई है, जो कि कार्यपालिका और न्यायपालिका जो पृथक्करण है वो आर्टिकल 50 में कहा गया, लेकिन आर्टिकल 48 में क्या है ये हमें जानना होगा। तो मैं आपको बता दूं कि आर्टिकल 48 में कृषि एवं पशुपालन से संबंधित बात की गई है। और साथ ही साथ आप ये भी याद रखो कि आर्टिकल 48 का जो क है वो किससे संबंधित है, तो पर्यावरण का संरक्षण जो है वो इससे संबंधित होता है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखने में कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए आर्टिकल 44 क्या हो, समान नागरिक संहिता, यानी कि सम्मान तो देखिए चार और चार दोनों समान है, इसलिए समान नागरिक संहिता, ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। तो देखा फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग को राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, जो कि गलत था। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए क्या है, नीति आयोग के विषय में इनमें से कौन सा जो है एक सही नहीं है, यानी कि एक गलत तरीके से लिखा गया, तो आपको बताइए वो कौन सा इसमें है जो गलत है। तो चलिए एक एक करके ऊपर से देखते हुए नीचे की तरफ बढ़ते हैं। पहला पॉइंट्स में क्या कह रहा है कि यह जो कि सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। सेकंड पॉइंट देखिए क्या है कि इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया था, तो बिल्कुल करेक्ट है कि योजना आयोग जो था वो 15 मार्च 1950 को गठन किया गया था, लेकिन फ्रेंड्स जस्ट उसके बाद इसका गठन जब किया गया, इसके आगे देखिए पास लिखा गया इसका जो गठन गया जनवरी 2015 में किया गया नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, तो ये पॉइंट्स भी बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन गलत जो है क्या है यहाँ पे ये किया गया कि इसमें एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, तो आपको पता होगा फ्रेंड्स इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री ही होते हैं, तो प्रधानमंत्री जब तक रहेंगे वो इसके अध्यक्ष रहेंगे, तो पूर्णकालिक तो हम कह नहीं सकते कि ठीक है, तो इस तरह से कह सकते हैं ऑप्शन डी हमारा गलत होता है। अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन ये है कि नीति आयोग का जो नीति है इसका फुल फॉर्म आपको नीचे कमेंट्स करके बताना है कि नीति का फुल फॉर्म क्या होता है। सभी लोग कमेंट्स करके बताएंगे। क्वेश्चंस पूछता हूँ तो कोई लोग कमेंट्स करके नहीं बताते, जो कि ये बहुत गलत बात है। आप ही लोग के लिए पूछता हूँ, अदरवाइज हम खुद बता सकते थे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद से ये सब बताओ ताकि आप लोग अच्छे से याद रखो, ठीक है। तो आप लोग कमेंट्स किया करो, जो भी मैं पूछता हूँ आप उसका कमेंट करके बता दिया करो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि भूमि सुधार खालिस्तान के अंतर्गत आता है, यानी किस सूची के अंतर्गत आता है ये आपको बताना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, भूमि सुधार जो है वो राज्य सूची के अंतर्गत आता है, इसलिए ऑप्शन सी को हम टिक करके आगे बढ़ेंगे। ठीक है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बनता है कि चमेरा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? बहुत अच्छा प्रश्न है, बताइए चमेरा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में अवस्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि हिमाचल प्रदेश। ठीक है फ्रेंड्स, चमेरा जो जल विद्युत परियोजना है वो हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है और ये किस नदी पर बना है तो ये भी आप याद रखेंगे, ये रावी नदी पर बनाया गया। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि 10 डिग्री जो जल संधि यानी कि 10 डिग्री जो चैनल है वो निम्न में से किसको अलग करती है? इस पे मैंने आपको अलग से सेपरेट ट्रिक के माध्यम से भी बताया था। अगर आपने हमारे ट्रिक वाली वीडियो को देखा होगा तो डेफिनेटली आपको पता होगा कि 8 डिग्री चैनल, 9 डिग्री चैनल और 10 डिग्री चैनल किनको किनको अलग करता है, आपको याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फिलहाल बात करते हैं कि 10 डिग्री जो जल संधि है किसको अलग करता है। तो इसका राइट आंसर होगा क्या फ्रेंड्स, छोटा अंडमान कार निकोबार को अलग करता है। तो देखिए कार निकोबार और छोटा अंडमान दोनों होना चाहिए, तो निकोबार द्वीप समूह और अंडमान, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को हम टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट्स याद रखेंगे, छोटा अंडमान और कार निकोबार को अलग करते हैं, यानी कि अंडमान और निकोबार को अलग करता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। आगे अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि निम्न में से किसे यूरोप के काले शहर के रूप में जाना जाता है? ये एक नाम दिया गया, तो आपको बताइए इस किसको नाम दिया गया, यूरोप के किस शहर को काले शहर के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा बर बर्मिंघम। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन डी करेक्ट होता है। बर्मिंघम जो है वो इंग्लैंड में एक शहर है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्था कहाँ पर स्थित है? भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि वाराणसी। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा। और इसकी जो स्थापना की गई थी वो कब की गई थी? तो 1992 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि सूची वन तत्व का सूची दो के साथ मिलान करना है, यानी कि फ्रेंड्स बस जस्ट ये कह सकते हैं इसको मिलान करना है, झील और उसके स्थान के साथ, तो मिलान कीजिए। आपका समय शुरू हो गया। देखिए फ्रेंड्स, अभी तक मैंने ये आपसे नहीं कहा कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ये तो आप ऑब्वियसली करेंगे ही करेंगे, लेकिन मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि आप लोगों को एक बार ये ध्यान दिलाना कि वीडियो को लाइक भी करना होता है, क्योंकि आप लोग वीडियो को देखते हो बट लाइक नहीं करते, तो ये बहुत गलत बात है यार। आप ही लोग के लिए तो करा रहा हूँ, आप लोग मुझे सपोर्ट नहीं करोगे तो फिर अच्छा नहीं लगता। बस यही कहना चाहूँगा कि आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करते हो तो मुझे लगता है कि हाँ वीडियो को आप लोग जो कि सपोर्ट कर रहे हो। ठीक है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया कीजिए। तो फिलहाल देखिए बात करते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं लोकटक झील। देखिए फ्रेंड, लोकटक जो झील होता है वो मणिपुर में पड़ता है, यानी कि ए का जो कि डी के साथ होना चाहिए, तो ए का डी के साथ कहाँ पे मिल रहा है, चलो यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम देखें तो चिल्का झील आपको पता है कि चिल्का झील जो है उड़ीसा में पड़ता है। तीन का सी का तीन के साथ मैच होना चाहिए, सी का तीन के साथ यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन अब बाकी ऑप्शन पे नहीं मिल रहा, तो कह सकते हैं कि ऑप्शन सी ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। लेकिन आगे देख लीजिए पुलकट झील जो है बिल्कुल करेक्ट है कि दो का फर्स्ट आंध्र प्रदेश के साथ ये मैच होगा, तो राइट आंसर है। और रूपकुंड यहाँ पे एक अलग से तरीके से दिख रहा है, तो रूपकुंड जो पड़ता है फ्रेंड्स ये कहाँ पे, तो उत्तराखंड में पड़ता है, उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित है, ये आप याद रखेंगे।
यहाँ पर हम लोगों ने लोकटक झील के बारे में बात किया था, तो लोकटक झील से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये बनता है कि इस झील के अंतर्गत फ्रेंड्स काबू लामजाओ नेशनल पार्क स्थित है, जो कि एकमात्र दुनिया का तैरता हुआ नेशनल पार्क ये कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्वविख्यात डोनबास कोयला क्षेत्र किस देश में स्थित है? विश्वविख्यात डोनबास कोयला क्षेत्र किस देश में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि Ukraine. Clear friends, Ukraine. Ukraine से रिलेटेड आपको दो पॉइंट्स याद रखने हैं। पहला पॉइंट्स तो मैं बताऊंगा, दूसरा पॉइंट्स आप बताएंगे। पहला पॉइंट्स ये है कि इसकी जो राजधानी होती है वो होती है क्यू। ठीक है, अब दूसरे पॉइंट्स जो बनता है इसका मुद्रा नीचे आप कमेंट्स करके मुझे बताएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बनता है कि विश्व का एक प्रमुख मत्स्य क्षेत्र जो है वो डॉगर बैंक कहाँ पर स्थित है? डॉगर बैंक जो है वो कहाँ पर पड़ता है? तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि उत्तरी सागर। आप स्क्रीन पे मैप देखिए फ्रेंड्स कि उत्तरी सागर कहाँ पर पड़ता है, ताकि आपको याद रखने में काफ़ी आसानी हो सके। ठीक है, उत्तरी सागर कहाँ पे पड़ता है आप एग्जैक्ट लोकेशन इसका देख सकते हैं, मैंने गूगल मैप से लेकर के इसको आपके स्क्रीन पे लगा रखा है। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर खाली स्थान के अनुसार मापा जाता है। अर्थव्यवस्था की जो वृद्धि दर होती है वो किसके अनुसार मापा जाता है? तो ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि राष्ट्रीय आय के थ्रू मापा जाता है। इस तरह से भी कह सकते हैं फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय, सॉरी, राष्ट्रीय आय से ये तात्पर्य होता है कि अर्थव्यवस्था द्वारा पूरे वर्ष के दौरान उत्पादित अंतिम सेवाओं और वस्तुओं के शुद्ध मौद्रिक मूल्य के योग से होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित किस पंचवर्षीय योजना को रणनीतिक रूप से हरित क्रांति से जोड़ा जा सकता है, बताइए। काफ़ी अच्छा प्रश्न है, देखिए थोड़ा अलग तरीके से घुमा करके ये बोला गया तो आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम क्या टिक करेंगे? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो फिलहाल हम ऑप्शन सी को टिक कर सकते हैं कि चौथी पंचवर्षीय योजना। आप सभी को पता है कि भारत में जो हरित क्रांति की स्टार्टिंग की गई थी वो उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ में स्टार्टिंग की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, सड़सठ से अड़सठ में स्टार्टिंग की गई थी। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि हरित क्रांति का जो प्रारंभ तो तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान हो गया था, लेकिन वास्तविक रूप से इस क्रांति का जो प्रभाव पड़ा था वो चौथी पंचवर्षीय योजना के रूप में कह सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर की अवधि के बीच सबसे अधिक देखने को मिलता था। इसलिए कह सकते हैं कि जो रणनीतिक रूप से हरित क्रांति जो जोड़ा जा सकता है वो चौथी पंचवर्षीय योजना से जोड़ा जा सकता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि विश्व विकास रिपोर्ट में निम्नलिखित में से किस संस्था का वार्षिक प्रकाशन है? जो विश्व विकास रिपोर्ट होता है वो किसके द्वारा प्रकाशन किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि विश्व बैंक के द्वारा। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। विश्व बैंक से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जैसे याद रखना है फ्रेंड्स, इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका मुख्य उद्देश्य है कि जो सदस्य राष्ट्र हैं यानी कि इसमें जितने भी सदस्य होते हैं उनके पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में सहायता प्रदान करना। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे पड़ता है? तो वाशिंगटन डीसी में। ये सब चीज़ तो बात कर लिया, लेकिन इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1945 में की गई थी। ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। क्लियर, वाशिंगटन डीसी इसका हेडक्वार्टर पड़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया कि किसके, किसने भारत में पहली बार व्यय कर लगाने का सुझाव दिया था? भारत में पहली बार व्यय कर जो लगाने का सुझाव दिया था वो किसने दिया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि कॉल्डर ने। ठीक है friends, option B right answer होता है। अब मैं आपको बता दूं कि कॉल्डर कौन थे। तो कॉल्डर जो थे फ्रेंड्स कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक अर्थशास्त्री थे और इन्होंने ही कहा था कि भारत में पहली बार व्यय कर लगाने का सुझाव जो दिया गया था वो अप्रैल 1957 में दिया गया था, उन्नीस सौ सत्तावन में। ठीक है, 1957 में। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि भारत की मिट्टी में दो तत्वों की कमी उर्वरकों में उपयोग को अधिक आवश्यक बनाती है। ये दो तत्व कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि फास्फोरस और नाइट्रोजन। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है फ्रेंड्स कि चंदौली राष्ट्रीय पार्क निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में स्थित है? देखिए इस क्वेश्चन को देखते ही कुछ लोग तो गलत कर देते हैं क्योंकि इसका जो नाम ही ऐसा पड़ता है। चंदौली जो पड़ता है फ्रेंड्स वो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। चंदौली जो है वो उत्तर प्रदेश में एक स्थान है, लेकिन फ्रेंड्स अगर बात करें चंदौली राष्ट्रीय पार्क तो ये महाराष्ट्र में पड़ता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी को आप टिक करेंगे, ध्यान में रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और उसके बाद बताइए फ्रेंड्स इनमें से कौन सा मिलान सही है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि शारदा परियोजना उत्तर प्रदेश, बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। शारदा परियोजना जो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में स्थित है और ये किस नदी पे है तो शारदा और गोमती नदी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्या बनता है कि पंचेत बांध, जो पंचेत बांध है वो झारखंड और बिहार के साथ मैच किया गया, तो ये गलत है क्योंकि झारखंड और पश्चिम बंगाल होना चाहिए था पंचेत बांध, और ये किस नदी पर बनाया गया तो दामोदर नदी पर बनाया गया। ठीक है, तो कह सकते हैं कि हमारा जो मिलान यहाँ पे सही था केवल एक बिल्कुल सही था। ऑप्शन ए को आप टिक करके आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? बताइए फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको छोटा सा ध्यान में रखना है कि कौन सी नदी जो है यहाँ पे वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी ये तो गिरती ही गिरती हैं ऑब्वियसली है। महानदी, कृष्णा और कावेरी ये सारी की जो सभी नदियाँ वो फ्रेंड्स वो जाकर बंगाल की खाड़ी में गिरते हैं। तो कह सकते हैं यहाँ पे दोनों बिल्कुल करेक्ट होगा, एक और दो। ठीक है, ऑप्शन डी को आप टिक करेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बिहार में उर्दू को दूसरी राज्य भाषा का दर्जा कब दिया गया था? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है फ्रेंड्स, उन्नीस सौ चौरासी में बिहार में उर्दू को दूसरी भाषा का दर्जा, दूसरी भाषा राज्य भाषा का दर्जा दिया गया था। पहली राज्य भाषा कौन सी है? तो हिंदी है। ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है कि बिहार में गंगा नदी में मिलने वाली जो सोन नदी है इसका उद्गम स्थल कौन सा है? यानी टोटल मिलाकर ये कहें तो सोन नदी का उद्गम स्थान ये आपसे पूछ रहा है कि सोन नदी का उद्गम स्थान कौन सा है। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि सोन नदी जो है वो कहाँ से निकलती है, मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है। और अमरकंटक से जो दो नदियाँ निकलती हैं तो इस तरह से कह सकते हैं कि उत्तर की तरफ जो है वो सोन नदी निकलती है, ठीक है, सोन। और जो आपका पश्चिम की तरफ कह सकते हैं तो पश्चिम में नर्मदा निकलता है। तो ये दोनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है, क्लियर। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न हमारा ये बनता है कि किसी तत्व के समस्थानिक के बीच अंतर किनकी भिन्न अलग संख्या की उपस्थिति के कारण होता है। इसको आप सिंपल से इस तरह से समझ सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बात समस्थानिकी की जा रही है तो मैं आपको हाइड्रोजन का समस्थानिक ले चलता हूँ, यानी कि हाइड्रोजन का आइसोटोप के बारे में बात करें तो वन एच वन जो कि प्रोटियम होता है, वन एच टू अगर बात करें तो ड्यूटेरियम होता है। अब यहाँ से हम समझ सकते हैं, देखिए अगर हम बात करें कि ये आपका जो परमाणु संख्या होता है और ऊपर में आपका जो होता है वो परमाणु द्रव्यमान, उसमें से अगर घटाएंगे तो जो कि न्यूट्रॉन की संख्या जीरो निकलता है और दो में से एक घटाएंगे तो हमारा जो प्रोटॉन की संख्या निकलेगा वो एक के बराबर निकलेगा। तो कह सकते हैं किसकी संख्या भिन्न हो रही है तो न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है, इसलिए ऑप्शन ए हम करेक्ट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनता है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है। यानी फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो मिलान दिया गया बताना है कि इनमें से कौन सही किया गया। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो ऊर्जा की इकाई है, बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसकी इकाई होती है, तो ऊर्जा की इकाई होती है। और किलोवाट घंटा, इस क्वेश्चन को देखते हैं काफ़ी लोग गलत करते हैं, वाट यानी कि घंटा, वाट देखते हैं और डायरेक्ट वो करते हैं क्या कि वाट जो होता है वो कार्य का मात्रक होता है, इसलिए वो गलत करके आ जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, किलोवाट घंटा जो होता है वो विद्युत ऊर्जा का मात्रक होता है, इसलिए ऑप्शन सी को आप टिक करेंगे। और कई एग्जाम्स में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलता है और कई प्रैक्टिस सेट में भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलता है, लेकिन वहाँ पे आपको गलत आंसर भी दिया गया रहता है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे, किलोवाट घंटा विद्युत ऊर्जा का मात्रक होता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि यदि किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाए तो उसका वेग क्या होगा जब वो अपनी अधिकतम ऊंचाई तक पहुंच जाएगी। थोड़ा सा लॉजिकली इसको सोचिएगा ताकि आप इसको आसानी से कर सकें। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बोलूँ कि कोई बच्चा है, अगर कोई गेंद को अगर ये ऊपर की तरफ उछाल करता है तो क्या होगा कि कोई ये गेंद जो है वो कहीं ना कहीं ऊपर में लास्ट पॉइंट पे जाएगा और वो लास्ट पॉइंट से वापस क्या कि अब वहाँ से आएगा। तो जब ये ऊपर गया तो वहाँ पे जब लास्ट पॉइंट पे पहुँचेगा तो वो कहीं ना कहीं लास्ट पॉइंट, जब एकदम लास्ट पॉइंट होगा वहाँ पे एकदम शून्य हो जाएगा, वहाँ पे एकदम रुक जाएगा और जस्ट वहाँ के बाद वो नीचे आना स्टार्ट करेगा। तो कह सकते हैं कि उसकी जो अधिकतम ऊंचाई पर जो दूरी होगी वो सॉरी जो उसका वेग होगा वो ज़ीरो मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे वो रुक जाती है, नीचे से स्पीड जाएगी और वहाँ पे जब लास्ट पहुँचते हैं वहाँ पे शून्य होकर फिर नीचे गिरना स्टार्ट हो जाता है। तो कह सकते हैं कि अधिकतम ऊंचाई पर उसकी जो स्पीड होता है वो जीरो मीटर पर सेकेंड हो जाता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि भौतिक राशियाँ और उनके जो इकाई यानी कि मात्रक के साथ यहाँ पे मैच करना है। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर, कौन किसके साथ मैच होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर मैच करना चाहें तो सबसे पहले आप देखिए त्वरण, त्वरण के अगर मैच करें एस एक्सेलरेशन तो ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, तो यानी कि एक का फोर के साथ कहाँ पे मैच कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन दिया गया। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी, कोई दिक्कत नहीं। बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं। जैसे फ्रेंड्स अगर देखें बी बल, तो बल का न्यूटन होता है, आपको भी पता है, यानी कि बी का तीन, तो बी का तीन देखिए इसमें भी करेक्ट किया गया। अगर बात करें कार्य, तो कार्य का मात्रक जो जूल होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कार्य का मात्रक जूल करेक्ट है। आवेग, आवेग जो होता है फ्रेंड्स क्या होता है, न्यूटन सेकंड होता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। और बहुत जहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट आप याद रखेंगे आवेग ही सबसे इंपॉर्टेंट ये बन जाता है, क्योंकि बाकी सबको याद ही होगा, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। ये बनता है कि किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता है, किंतु प्रचक्रण होता है। क्या होगा इसका राइट आंसर? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी फ्रेंड्स न्यूट्रॉन। ठीक है, न्यूट्रॉन जो न्यूट्रॉन होता है इसमें ना तो कोई आवेश होता है और ना ही ये इस पर कोई चार्ज होता है, एक न्यूट्रल होता है। ऑप्शन नंबर बी को आप टिक करके आगे बढ़ेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया कि किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि न्यूट्रोफिलिया। क्लियर, ऑप्शन ए होगा बिल्कुल राइट आंसर। किसी देह के भीतर जीवित कोशिका या फिर उसके भीतर कोशिका या फिर ऊतक की मृत्यु को, ठीक है फ्रेंड्स, भीतर कोशिका या फिर किसी सेल या फिर किसी ऊतक के मृत्यु को न्यूट्रोफिलिया के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में उपस्थित हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? जो मानव शरीर में हीमोग्लोबिन होता है तो इसका जो कार्य होता है वो क्या होता है? इसका कार्य होता है फ्रेंड्स हमारे पूरे बॉडी में ऑक्सीजन का परिवहन करना। ठीक है, पूरे बॉडी में ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, इसका मेन कार्य यही होता है। अगला क्वेश्चन में क्या बनता है कि नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग द्वारा किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि आयरिस के द्वारा किया जाता है। ठीक है friends, option C correct answer हो जाता है। इसको हिंदी में परितारिका के नाम से जाना जाता है और ये क्या करता है कि जो नेत्र में प्रकाश का प्रवेश करना, कितनी मात्रा जाएगी, जो भी नियंत्रण करना होता है, तो इसका राइट आंसर होगा आयरिस के कारण। और आयरिस का एक कार्य ये भी होता है फ्रेंड्स कि जो आँख का कलर होता है, किसी की आँख ज़्यादा ब्लू होती है, किसी की ब्लैक होती है, तो इस पे इसी पे डिपेंड होता है आयरिस के ऊपर। कॉर्निया का दान किया जाता है और मानव शरीर पे जो प्रतिबिंब बनता है तो वो कहाँ पे बनता है, रेटिना पे बनता है, वास्तविक और उल्टा। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि करंट से क्वेश्चन अब आपके सामने दो क्वेश्चन करंट से होंगे। मैरी कॉम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, पहला पॉइंट्स क्या कह रहा है कि पद्म विभूषण पुरस्कार जीतने वाली दूसरी महिला बन गई है। तो ये पहला पॉइंट से गलत होता है क्योंकि ये पद्म विभूषण पुरस्कार पाने वाली पहली महिला बनी है, तो ये पॉइंट गलत हो जाता है, यहाँ पे पहली होनी चाहिए था। सेकंड में क्या देखिए, इन्हें हाल ही में औली की उपाधि से सम्मानित किया गया। अब देखिए फ्रेंड्स, औली की उपाधि किसे दी जाती है? तो औली की उपाधि friends World Olympic Association W O A के द्वारा उन्हें दी जाती है, यानी कि फ्रेंड्स उस व्यक्ति को, उस खिलाड़ी को दी जाती है जिन्होंने ओलंपिक में कोई पदक जीता हो और साथ ही साथ वो समाज में ओलंपिक के खेल के महत्व के बारे में बताते हैं। तो इसका राइट आंसर तो सेकंड पॉइंट बिल्कुल करेक्ट होता है, तो कह सकते हैं कि हमारा राइट आंसर होगा केवल दो। Clear, option B right answer हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि हाल ही में लिखी गई पुस्तक माई एक्स एनकाउंटर इन पार्लियामेंट के लेखक कौन है? माई एनकाउंटर इन पार्लियामेंट के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Bhalchandra Mungekar. Option A right answer हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोगों ने 50 क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया। आई होप कि आप लोगों को आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। नीचे कमेंट्स करके बताएं कि आउट ऑफ 50 से आपकी स्कोरिंग क्या रही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ठोकिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए इसी प्रकार की रेगुलर मॉक टेस्ट पाने के लिए। क्यूज क्वेश्चन आपके सामने, इसका राइट आंसर नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.